Hello guys, welcome to my YouTube channel. बहुत टाइम बाद वीडियो आ रहा है, उसके लिए सॉरी, पर उतना टाइम नहीं था इसलिए मैं नहीं दे पाया। अभी आगे मैं रेगुलर वीडियो लाने का ट्राई करूंगा, क्योंकि affiliate marketing में बहुत सारे ऐसे मेथड है जो अभी भी रिवील नहीं हुए हैं यूट्यूब पे, तो वो सब लाने का ट्राई करूंगा। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि गूगल एड कैसे रन करना है। पहले भी ऑलरेडी मैंने दो वीडियो बनाए हैं, पर वो काफ़ी टाइम हो गया। और अभी जो जो गूगल एड कर रहा है उनको पता होगा कि अभी रिसेंटली बहुत सारे गूगल एड के अपडेट आए हैं। तो जो पुरानी मेथड थी अभी वर्क नहीं करती उतनी, क्योंकि मेन इश्यू आता है तुम्हारा सस्पेंशन का आता है। चलो तुमने ऐड भी चला लिया पर उसमें इम्प्रेशन नहीं आता है प्रॉपर, या फिर क्लिक नहीं आता है, वो बहुत सारे इश्यू है। तो इसी के रिगार्डिंग पूरा आपको आज गूगल एड सिखाऊंगा प्रॉपर। जो मैं मेथड यूज़ कर रहा हूँ सेम मेथड बताऊंगा आपको। अगर आपने भी प्रॉपर फॉलो कर लिया तो ईजीली आप यही मेथड से अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे लैपटॉप में और मेथड देखते हैं। गूगल एड चलाने से पहले आ, सबसे पहला स्टेप होता है हमारा प्रोडक्ट सिलेक्शन। तो प्रोडक्ट सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गूगल एड या कोई भी कोई भी मेथड में प्रमोशन करने के लिए। तो आ, मैं थोड़ा बहुत बताऊंगा। अगर आ, मेरे पिछले वीडियो में मैंने ऑलरेडी बताया कि प्रोडक्ट सिलेक्शन कैसा करना है, तो एक बार देख लेना। तो आ, हमें रिव्यू एड चलाना है, जो मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था गूगल एड के वीडियो में। बहुत सारे स्टूडेंट का भी रिक्वेस्ट आया था कि सर फिर से इसका अपडेट लाओ, तो वही है। तो देखो रिव्यू अभी कोई भी प्रोडक्ट का रिव्यू हम ऐड चलाते हैं तो ब्रांड बिडिंग में ही काउंट करते हैं ये लोग। अभी पहले सब चल जाता था, पर अभी कई सारी ऐसी प्रोडक्ट है जो अलाउ नहीं करती है ब्रांड बिडिंग में। ClickBank की भी प्रोडक्ट है, मैक्स वेब की भी होगी, बाई गुड्स की भी होगी, बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट है जो अलाउ नहीं करती। पर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है जो अलाउ करते हैं ब्रांड बिडिंग। तो हमें ऐसी प्रोडक्ट यहाँ से सिलेक्ट करनी है कि जिसमें ब्रांड बिडिंग अलाउ हो। उनके एफिलिएट मैनेजर से कांटेक्ट करके आप पूछ सकते हो कि मैं ब्रांड बिडिंग कर सकता हूँ नहीं। कई प्रोडक्ट वाले सामने से बोलते हैं कि आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मानो कि ये अल्पिलिन है, लीन बेली जूस है, प्यूरा वाइव है, ये सब अलाउ नहीं करते हैं ब्रांड बिडिंग। तो इसमें आप करोगे तो जीरो कमीशन कर देगा आपका। तो ऐसी प्रोडक्ट सिलेक्ट नहीं करनी है हमें। मानो कि प्रोडेंटिम है, इसमें चल जाता है हमारा। फिर ये फास्टलिन प्रो है, उसमें भी चल जाता है हमारा। तो हम आज फास्टलिन प्रो का मैं बताऊंगा आपको कि उसका ऐड कैसे चलाना है वो। तो ये मैंने लैंडिंग पेज क्रिएट किया हुआ है गूगल एड चलाने के लिए।
बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि नॉर्मल सा कोई भी लैंडिंग पेज बना के ऐड चला देते हैं। ऐसा नहीं चलता गूगल ऐड में कभी, क्योंकि तुम्हारा लैंडिंग पेज प्रॉपर प्रोफेशनल दिखना चाहिए, तभी तुम्हारा कन्वर्जन अच्छा आएगा। तो ये मैं ऑलरेडी मैंने बनाया है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा इसका, तो आप वहां से जाके इसको कॉपी कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। ये एच टी एम एल में पूरा बनाया हुआ है। एच टी एम एल में कैसे लैंडिंग पेज बनाना है वो भी मैं बता दूंगा आपको। मोबीराइज करके एक एप्लीकेशन है, इसे डाउनलोड कर लेना। ये फ्री वर्जन वाला ही डाउनलोड करना है हमें, पेड वर्जन वाला नहीं चाहिए। ये डाउनलोड कर दोगे तो यहाँ पे साइट में आना है, यहाँ पे इंपोर्ट मोबीराइज फाइल पे आना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे डाउनलोड में ये फाइल मैं ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, तो आपको इजी रहेगा इसे इंपोर्ट करने में। तो इसे डबल क्लिक करके ओपन करना है और ये प्रोजेक्ट डॉट मोबीराइज पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। यहाँ पे तुम्हारा पूरा साइट यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। अगर आपको कोई भी और प्रोडक्ट का चलाना है तो यहाँ पे एकदम ईजी है एडिट करना। यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट दूसरा चलाना है तो यहाँ पे उसका नाम चेंज कर दो, उसका जो भी डिस्काउंट डिस्काउंट है वो डाल दो, यहाँ से इमेज चेंज कर दो ब्राउज करके अपलोड करके, एकदम सिंपल है। यहाँ पे यहाँ पे आपका एफिलिएट लिंक दे दो जो भी है वो यहाँ, यहाँ पे आके यहाँ पे लिंक डलता है वेब एड्रेस में तुम्हारा एफिलिएट लिंक। तो एकदम ईजी है, एक बार डाउनलोड करके करोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा मोबीराइज पे कैसे वेबसाइट क्रिएट करना है वो। अगर नहीं समझ में आए तो आ, बहुत सारे यूट्यूब वीडियो है इसके मोबीराइज के, तो वहाँ पे जाके आप प्रॉपर देख सकते हो कि कैसा है क्या है। अगर आपको प्रॉपर सीखना है तो कमेंट में बता देना, तो मैं इसके लिए भी एक स्पेशल वीडियो बना बता दूंगा कि यहाँ पे स्क्रैच से कैसे बनाना है पूरा वेबसाइट वो। तो हमारा वेबसाइट तो बन गया, फिर यहाँ से हमें डाउनलोड कर लेना है। पब्लिश में जाके यहाँ पे लोकल ड्राइव में डाउनलोड कर लो, यहाँ पे कोई भी फाइल सिलेक्ट करके यहाँ पे कोई फोल्डर बना लो एक डाउनलोड में, यहाँ पे पीछे डाल दो कि फास्ट लिंक प्रो डाल दो यहाँ पे, और यहाँ से पब्लिश करोगे तो पूरा डाउनलोड हो जाएगा आपके ब्राउज़र में। यहाँ पे कंटिन्यू कर दो तो पूरा डाउनलोड हो गया यहाँ पे। तो इसे आपको अपलोड करना है आ, कोई भी आपका होस्टिंग हो वहाँ पे, या तो फिर नेटलीफाई पे भी आ, कर सकते हो आप, एक कस्टम डोमेन ले लो। और नेटलीफाई तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है उसका, गूगल एड में मैंने बताया कि नेटलीफाई कैसे यूज़ करना है लास्ट वाले वीडियो में, तो वो देख लेना तो आपको समझ में आ जाएगा इजीली। मैंने यहाँ पे होस्टिंगर में अपलोड किया है, यहाँ पे फाइल मैनेजर में जाके जो भी फोल्डर है तुम्हारा अपलोड कर देना है, तो तुम्हारा वेबसाइट चालू हो जाएगा। तो हमारा डोमेन हो गया। अभी मेन चीज़ है आ, हमारा गूगल एड, गूगल एड कैसे रन करना है। तो इसमें बहुत कुछ है जो पहले इजीली हम अकाउंट क्रिएट करते थे और ऐड चल जाता था, ऐसा अभी नहीं चलता ऐड। पहले तो अकाउंट क्रिएट कर लो, अकाउंट क्रिएट करना इजी है, तो ये मैं नहीं दिखाऊंगा कि अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं। फिर आपको आना है एडवर्टाइज़र वेरिफिकेशन में। यहाँ पे एडवर्टाइज़र वेरिफिकेशन में आओगे तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके यहाँ पे आपका आईडी प्रूफ पूछेगा और आईडी प्रूफ में आपको देना है ड्राइविंग लाइसेंस चलता है, पान कार्ड चलता है, इलेक्शन कार्ड चलेगा आपका और पासपोर्ट चलेगा, आधार कार्ड नहीं चलेगा यहाँ पे। और बिलिंग एड्रेस में भी सेम नाम आना चाहिए और तुम्हारा आईडी प्रूफ में भी सेम आना नाम आना चाहिए, देख लेना। तो ये जब सबमिट करोगे तो एक दो दिन में आपका वेरीफाई कंप्लीट हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी वेरीफाई करवाया करवाया हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ आपको कि कैसे वेरीफाई करना है। ईजी है एकदम, आ, नहीं तो ऐसा है तो मैं कमेंट में स्टेप डाल दूंगा कि कौन से स्टेप से कहाँ पे जाना है, तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा वो। तो ये सब कर लिया। अभी हमें गूगल ऐड क्रिएट करना है। गूगल ऐड क्रिएट करने के लिए हमें न्यू कैंपेन पे आना है। न्यू कैंपेन में क्रिएट करके देखो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है कि यहाँ पे क्या चाहिए आपको। तो हमें सेल्स चाहिए, हमें सेल लाना है। तो इसके लिए पहले एक और काम आपको करना है। ये कैंपेन रन करने से पहले यहाँ पे टूल में आना है, टूल में कन्वर्जन सेटिंग में आना है। कन्वर्जन सेटिंग में आप पे आके यहाँ पे कन्वर्जन क्रिएट कर देना है, न्यू एक्शन करके। हमारा वेबसाइट है तो हम वेबसाइट सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हमारा वेबसाइट का जो भी नाम है वो दे देना है, एक बार देना पड़ेगा आपको, बार बार नहीं देना पड़ेगा। तो हमारे वेबसाइट का लिंक है तो मैं ये कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। यहाँ पे स्कैन करोगे तो आ जाएगा। यहाँ पे ये स्कैन किया, इसे कैंसिल कर देना है, ऑटोमेटिक वाला नहीं चाहिए हमें इवेंट, तो इसे कैंसिल कर देना है। हमें यहाँ पे ऐड करना है मैन्युअली कन्वर्जन, तो यहाँ पे ऐड कन्वर्जन, दो कन्वर्जन हमें ऐड करने हैं। यहाँ पे एक परचेस का ऐड करना है पहले, और परचेस में हमें ये बाय डिफ़ॉल्ट जो गोल है वही रखना है और कुछ नहीं। यहाँ पे नाम लिख दो परचेस, आपको जो भी नाम लिखना है लिख सकते हो, ऐसा नहीं है मैं परचेस लिख रहा हूँ। और हमारा जो भी ClickBank से सेल आता है ना, कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट का नहीं होता है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू रहता है, तो हमें ये सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे एवरी रखना है और इसे डन कर देना है यहाँ पे। फिर दूसरा एक मैनुअल डालना है यहाँ पे, यहाँ पे आके पेज व्यू का, पेज व्यू में हमें ये टिक निकाल देना है, टिक मार्क नहीं चाहिए हमें, डिफ़ॉल्ट गोल नहीं करना है, क्योंकि पे, पेज व्यू में तो कोई भी वेबसाइट पे जाएगा वो काउंट करेगा फिर कन्वर्जन में, हमें पेज व्यू को कन्वर्जन में काउंट नहीं करवाना है, तो ये अनसिलेक्ट कर देना है। और यहाँ पे पेज व्यू या कुछ भी आप लिख सकते हो, आपको जो भी लिखना है वो। और यहाँ पे पेज व्यू में कोई भी हमें पैसा नहीं मिलता, तो हमें ये करना है कि उसका कोई भी वैल्यू नहीं है। और काउंट में हमें वन रखना है कि एक यूज़र बार बार आए तो यहाँ पे बार बार वो काउंट ना करे, एक ही बार वो काउंट करे, वही रखना है। फिर यहाँ पे डन कर देना है और यहाँ पे आके और ये टिक रहने देना है इनहेंस इनहेंस कन्वर्जन वाला।
ये यहाँ से डन कर देना है और कुछ भी नहीं करना है। स्टार्टिंग में हमें ClickBank से कनेक्ट नहीं करना है, वो बाद में कनेक्ट करना है। आ, वो नेक्स्ट वीडियो आएगा तब मैं बता दूंगा कि कैसे ClickBank के साथ कनेक्ट करना है। पर आपका अकाउंट नया हो तो स्टार्टिंग में ClickBank के साथ कनेक्ट मत करिए इसको, डायरेक्ट ऐसे ही ऐड चलाए। तो हमें आना है न्यू कैंपेन में। न्यू कैंपेन में हमें जाना है सेल में। सेल में जाके ये अब देखो बाय डिफ़ॉल्ट गोल्ड यहाँ पे पच्चीस का आ गया। यहाँ से कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करके हमें सर्च ऐड चलाना है। तो सर्च ऐड में जाएंगे हम और यहाँ पे आपको कैंपेन का जो भी नाम लिखना है आप लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे फास्ट लिंक लिख देता हूँ खाली और कंटिन्यू करता हूँ यहाँ से। फिर यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको मैनुअल सीपीसी का ऑप्शन नहीं दिखेगा या कुछ नहीं दिखेगा, तो यहाँ पे आपको आ जाना है क्लिक पे। क्लिक पे जाके क्लिक चाहिए हमें, ऐसा बोलना है। स्टार्टिंग में कन्वर्जन नहीं, क्योंकि अभी ClickBank के साथ हमने कनेक्ट नहीं किया, किया है, तो कन्वर्जन नहीं रखना है। कन्वर्जन रखोगे तो आपको इंप्रेशन और क्लिक बहुत कम आएंगे, तो नहीं करना है। हमें क्लिक पे जाना है और सेट मैक्सिमम सीपीसी पे। यहाँ पे सीपीसी में बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं, कुछ लोग डेढ़ सौ लगा देते हैं, कुछ लोग पाँच सौ लगा देते हैं। ऐसा नहीं करना है। सीपीसी कोई भी प्रोडक्ट हो, कितना भी पॉपुलर हो हमारा प्रोडक्ट, हमें ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये सीपीसी देना है गूगल में, उससे ज़्यादा नहीं देना है सीपीसी। मैं अभी स्टार्टिंग में इसका रखूँगा थ्री थर्टी नाइन के आसपास रखूँगा मैं, क्योंकि ये बहुत है सीपीसी, इतना अच्छा खासा इसमें मिलेगा मुझे। तो यहाँ पे फिर नेक्स्ट जाना है, सीपीसी रख देना है, उसके बाद नेक्स्ट जाना है यहाँ पे। और नया ऐड रन कर रहे हो तो ये नीचे वाला निकाल दो, खाली ऊपर वाला रखो। फिर क्या करना है कि एटलीस्ट तीन से चार हज़ार स्पेंड हो जाए, उसके बाद ये भी अनटिक कर देना है। पर स्टार्टिंग में हमें रखना है इसे, तो अभी स्टार्टिंग में हमें रखना है क्योंकि हमें इंप्रेशन क्लिक आए थोड़े, तो गूगल को पता चलेगा हमारा ऐड क्या है, कौन सा प्रोडक्ट है वो सब, तो इसलिए स्टार्टिंग में रखना है। फिर तीन चार हज़ार स्पेंड हो उसके बाद ये टिक भी निकाल देना आप। फिर यहाँ पे लोकेशन में आना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यूनाइटेड स्टेट के अलावा बहुत सारी जगह से सेल आता है, पर नहीं आता है जितना हमें चाहिए ROI उतना दूसरी कंट्री में हमें नहीं मिलता है, टायर वन कंट्री में, जितना हमें यूनाइटेड स्टेट से मिलता है। तो हमें खाली यूनाइटेड स्टेट ही सिलेक्ट करना है और यहाँ पे लोकेशन ऑप्शन में ये लास्ट वाला सिलेक्ट करना है और दूसरा कुछ उसमें छेड़ना नहीं है। फिर नेक्स्ट करना है हमें यहाँ से। फिर यहाँ पे कीवर्ड, तो यहाँ पे मैं ग्रुप का नाम देता हूँ फास्टलिन प्रो, फास्टलिन लिख देता हूँ। अभी मेन कीवर्ड है, देखो कीवर्ड सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है इसमें कि कौन सा कीवर्ड आपको टारगेट करना है, कौन सा नहीं करना है। फास्टलिन प्रो में दिक्कत नहीं आया है, मैंने ऐड चलाया है ब्रांड बिडिंग वाला, तो हम कर सकते हैं। पर स्टार्टिंग में आपका कैंपेन नया हो, आपका अकाउंट नया हो, तो आपको कीवर्ड टारगेट करना है फ्रेज मैच में। फ्रेज मैच में कीवर्ड फास्टलिन प्रो और दूसरा एक टारगेट करना है फास्टलिन प्रो रिव्यू, ये दो कीवर्ड हमें टारगेट करने हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि हमने फ्रेज मैच में रखा है कि जो जो कीवर्ड में फास्टलिन प्रो आएगा वो सभी कीवर्ड पे हमें ऐड दिखाएगा, हमारा ऐड दिखाएगा। तो अभी हमें यही रखना है। बाद में नेक्स्ट ऑप्टिमाइजेशन का क्लास आएगा और मैं रिजल्ट भी शेयर करूंगा कि ऐड से मुझे क्या रिजल्ट आया, तब मैं बता दूंगा कि ऑप्टिमाइजेशन कैसा करना है, क्योंकि ये दो तीन दिन ऐड चलेगा, फिर रिजल्ट आएगा, उसमें क्लिक आएगा, तब पता चलेगा कि आ, कितना सेल आया क्या है। मैंने एक ऑलरेडी टेस्टिंग में कैंपेन रखा था आपको बताने के लिए, वो भी अभी मैं लास्ट में बताऊंगा आपको कि मुझे कितना ROI मिला, क्या मिला वो। तो ये हमारा हो गया, दो ही कीवर्ड रखने हैं फ्रेज मैच में स्टार्टिंग में। फिर हमें वहाँ पे क्या है कि बहुत सारे कीवर्ड से सर्चिस आएंगे, तो वहाँ पे हमें फिर जो कीवर्ड पे सेल नहीं आया ऐसे कीवर्ड है, मानो कि फास्ट फास्टलिन प्रो स्कैम हो गया, फिर what is Fastlin pro, वो सब कीवर्ड फिर हमें नेगेटिव में डाल देने हैं, और जो जो कीवर्ड से सेल आया ऐसा लगता है वो हमें कीवर्ड ऐड कर देने हैं बाद में। तो ये दो कीवर्ड करके हमें यहाँ पे वेबसाइट यूआरएल देना है। हमने वेबसाइट ऑलरेडी बना लिया है तो यही यूआरएल हम डाल देंगे। और डोमेन ऑलवेज हेल्थ रिलेटेड कोई डोमेन लेना, डॉट स्टोर डोमेन चलेगा, डॉट कॉम चलेगा, डॉट हेल्थ डॉट साइट भी चलेगा, ऐसे कोई डोमेन, पर हेल्थ रिलेटेड लेना। प्रोडक्ट के नाम पे डोमेन मत लेना स्टार्टिंग में, क्योंकि गूगल अलाउ नहीं करता है कि कॉपी डोमेन हो किसी का। तो हेल्थ रिलेटेड डोमेन चलता है हमारा, कोई दिक्कत नहीं आता है उसमें। तो ये मैंने कॉपी कर लिया डोमेन, और फिर यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे उसे। और देखो डोमेन में प्रोडक्ट का नाम नहीं है, पर हम ब्रांड बिडिंग कर रहे हैं, यहाँ पे पूरा डालना पड़ेगा H T T P S slash colon W W dot Fastlin pro dot store. फिर यहाँ पे क्या है कि हमारे प्रोडक्ट का नाम नहीं आता है, पर हमें यू आर एल में भी प्रोडक्ट का नाम दिखाना है। तो उससे क्या है कि तुम्हारी एड क्वालिटी भी इम्प्रूव होगी और सामने यूज़र को भी लगेगा कि नहीं प्रोडक्ट के फास्टलिन प्रो का ही है, वेबसाइट है, उसके रिलेटेड ही वेबसाइट है। तो हम यहाँ पे डाल सकते हैं फास्टलिन प्रो, हाँ ऐसा डाल देना है। तो हमारा डोमेन ऐसा दिखेगा यहाँ पे पाथ पूरा, तो ऐसे ही डालना है। फिर यहाँ पे मेन जो तुम्हारा आएगा वो फास्टलिन प्रो ही आएगा। मैंने यहाँ पे कुछ एड टैक्स लिख के रखे हैं, यहाँ पे फास्टलिन प्रो डाल दो फर्स्ट में, यहाँ पे फास्टलिन प्रो डाल देता हूँ। और इसे क्या करना है, फर्स्ट नंबर पे कर देना है, पोजीशन फर्स्ट कर देना है कि हमारी ऐड में ऑलवेज फास्टलिन प्रो आगे ही दिखे। फिर दूसरे ये सब है, आप देख लेना, आ, ये सब मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आपको इजी रहेगा। थोड़ा बहुत चेंजेस करके डाल सकते हैं, सेम कॉपी मत कर लेना, थोड़ा बहुत चेंजेस कर लेना इसमें भी। ये सब कॉपी करके डाल देते हैं हम।
और ये जो डिस्काउंट डाला ना वो प्रॉपर डालना, जो भी वेंडर की वेबसाइट पे है वही डिस्काउंट डालना। फिर ऐसे मत करना कि वेंडर की डिस वेबसाइट पे डिस्काउंट अलग है और आपने कुछ अलग ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बताया है, ऐसा कभी नहीं करना है। वो फॉल्स सेलिंग गिना जाता है, तो उसमें आगे जाके दिक्कत आ सकता है कि आपका जो अर्निंग है वो ClickBank देना या गूगल सस्पेंड हो जाए, ऐसा इश्यू आता है कभी-कभी। फिर डिस्क्रिप्शन में ये मैंने कुछ कॉपी करके रखा है वो डाल देते हैं। ये सब हो गया। देखो अभी एक मेन चीज़ क्या देखना है हमें, यहाँ पे हमने ऐड तो क्रिएट कर लिया, यहाँ पे यहाँ पे एड स्ट्रेंथ दिखा रहा है ना, वहाँ पे ऑलवेज एवरेज होना चाहिए, एवरेज से लो नहीं होना चाहिए, बिलो या पुअर एड वाला नहीं होना चाहिए। यहाँ पे एवरेज से ऊपर जितना भी हो चलेगा। तो यहाँ पे जो एड स्ट्रेंथ है वो एवरेज होना चाहिए, तभी तुम्हारा एड अच्छे से चलेगा। तो ये चीज़ ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है चीज़। अगर एड स्ट्रेंथ तुम्हारा पुअर होगा तो अच्छे से एड नहीं चलेगा। अगर आपको यहाँ पे पुअर दिखा रहा है तो और भी हेडलाइन डाल दो या कुछ भी डिस्क्रिप्शन में थोड़ा बहुत एडिट करके और कुछ डाल दो तो आ जाएगा वो एवरेज स्कोर में। फिर यहाँ पे दूसरा एक काम करना है, कॉल आउट डालना ज़रूरी है। तो कॉल आउट से बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि मैं विदाउट कॉल आउट भी टेस्ट किया है, कॉल आउट भी टेस्ट किया है। कॉल आउट में थोड़ा अच्छा रिजल्ट मिलता है हमें। तो यहाँ पे दो तीन मैंने यहाँ पे रखे रखे हैं, एटलीस्ट दो तीन तो डालना ही है आपको, ज़्यादा मत डालो तो चलेगा, पर दो तीन कॉल आउट तो होना ही चाहिए तुम्हारा। मैंने इतना डाला है अभी, और एक डाल देते हैं मेड इन यूएसए वाला, क्योंकि प्रोडक्ट मेड इन यूएसए है तो मेड इन यूएसए डाल सकते हैं। यहाँ पे ऐड करके यहाँ पे अप्लाई कर दो, तुम्हारा कॉल आउट यहाँ पे नीचे दिखता है ऐड में। अगर देखोगे तो यहाँ पे नीचे आपको दिखेगा made in USA one eighty days hundred percent guarantee, वो सब यहाँ से डन कर लेना है हमें। ऐड क्रिएट हो गया हमारा। अभी हमें नेक्स्ट जाना है। नेक्स्ट जाके बजट कितना रखना है वो स्टार्टिंग में तुम फोर थाउजेंड से स्टार्ट कर सकते हो पर डे बजट। फोर थाउजेंड तो एटलीस्ट होना चाहिए। फोर थाउजेंड से नीचे का बजट रखोगे तो आ, उतना कुछ प्रॉफिट नहीं दिखेगा आपको, अच्छे से ऐड नहीं चल पाएगा। तो एटलीस्ट फोर थाउजेंड से ही स्टार्ट करो कैंपेन। यहाँ पे नेक्स्ट करो, फिर ये चेक करेगा पूरा कि आपका कैंपेन सही है, कहीं एरर तो नहीं है ना, वो चेक करेगा। तो ये चेक कर लिया उसने। अभी बोल रहा है कि पब्लिश करना है आपको कैंपेन, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, जाके पब्लिश कर देना है। ये मेरा कैंपेन पब्लिश हो गया, अंडर पॉलिसी रिव्यू में दिखा रहा है। अभी आ, कुछ क्लिक आ जाए एड पे, एटलीस्ट दो से तीन क्लिक आ जाए, उसके बाद कुछ चेंजेस करना है, वो इसमें ही आपको दिखा देता हूँ, तो आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। और आपको इनसाइट एंड रिपोर्ट में यहाँ पे सर्च टर्म में आपको जो भी कीवर्ड से क्लिक आएगा, सर्च होगा, वो सब यहाँ पे दिखाएगा। तो यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो कि कौन सी कीवर्ड से क्लिक आया, कौन से कीवर्ड से नहीं आया वो, तो वो चेक करना ज़रूरी है आपको। अभी सबसे पहले ऑप्टिमाइजेशन है ऑडियंस, ऑडियंस में जाना है आपको। ये दो तीन क्लिक आने के बाद करना है, तुरंत नहीं करना है, पर आप लोगों को दिखाना है इसलिए मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि कैसे करना है वो।
ऑडियंस में जाना है, यहाँ पे एडिट डेमोग्राफिक पे आना है और यहाँ पे फास्टलिन फास्टलिन प्रो प्रोडक्ट किसके लिए है? तो ये वेट लॉस के लिए। तो वेट लॉस प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा फीमेल यूज़ करते हैं और मेल में उतना सेल नहीं हमें आता है। अगर डायबिटीज़ का प्रोडक्ट होता तो मेल फीमेल हम दोनों सिलेक्ट रख सकते थे। फिर आ, कोई आ, मतलब नेल हेल्थ का वो सब प्रोडक्ट आता है, हेयर का प्रोडक्ट आता है, वो भी फीमेल यूज़ करती है, तो वहाँ पे फीमेल ही रखना है। ये वेट लॉस का प्रोडक्ट है तो हमें ये दोनों निकाल देने हैं, अननोन ये सब नहीं रखना है, खाली फीमेल को ही टारगेट करना है। और 28 से 24 और 25 से 34 ये ग्रुप वाले कभी बाइंड नहीं करते क्योंकि उनका वेट उतना ज़्यादा होता नहीं है स्टार्टिंग से। बस इतना निकाल देना है। ये 2-3 क्लिक आने के बाद करना है, तुरंत नहीं कर देना है, ये थोड़ा ध्यान में रखना। फिर यहाँ पे सेव कर लेना है डेमोग्राफी, और कुछ नहीं करना है, इतना करना है। और एड एटलीस्ट 3-4 दिन चलने देना चाहिए। कई स्टूडेंट क्या करते हैं कि आज मैंने ऐड चलाया, ऐड अप्रूव हो गया, सब कुछ हो गया, पर आज इंप्रेशन क्लिक नहीं आया तो वो कुछ ना कुछ चेंजेस सीपीसी बढ़ाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, वो सब नहीं करना है। क्योंकि अभी गूगल का नया पॉलिसी आया है, उसके हिसाब से है कि नया कोई भी अकाउंट होगा तो तुरंत इंप्रेशन शेयर नहीं करेगा वो। तो वो चीज़ थोड़ी ध्यान में रखनी है कि हमें रिजल्ट मिलेगा पर एकदम से 1-2 दिन में तुम्हारे क्लिक आना, इंप्रेशन आना स्टार्ट नहीं हो जाएगा, तो थोड़ा वहाँ पे वेट करो। ऐसे एड अकाउंट ऐड क्रिएट करके छोड़ दो, खाली देखो 2-3 दिन, 100% आएगा, इंप्रेशन भी आएगा, क्लिक आएगा, पर थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा आपको। और ऐसा नहीं है कि <clears throat> एक दिन क्लिक नहीं आया, इंप्रेशन नहीं आया, कुछ भी नहीं आया तो कुछ भी एडिट कर लिया। कैंपेन को कभी भी एडिट नहीं करना है एटलीस्ट 3 से 4 क्लिक आए तब तक, क्योंकि बार बार एडिट करोगे आप तो अकाउंट सस्पेंशन का चार्ज, सस्पेंशन का चांस वहाँ पे बढ़ जाता है, तो वो चीज़ नहीं करनी है आपको। ये था गूगल ऐड का पूरा। अभी मैं कुछ दिखाता हूँ जो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए टेस्टिंग करके रखा था। ये मैंने गूगल ऐड चलाया था, सेम देखो मैंने प्रोडेंटिम का चलाया था और सब ऐसे ही कीवर्ड डाले जो मैं अभी बता रहा हूँ। ये सब मैंने पहले फ्रेज मैच में प्रोडेंटिम डाला था, फिर 6-7 क्लिक आए तो मुझे पता चला कि ये सब आ, मुझे सजेस्ट किए थे गूगल ने ही, तो फिर मैंने ये सब ऐड कर दिए। तो मेरा टोटल यहाँ पे, ये मैंने नया अकाउंट बनाया है, है आप लोगों को दिखाने के लिए। तो यहाँ पे ऑल टाइम में जाओ तो मेरा टोटल स्पेंड हुआ है छः हज़ार रुपये। ये मैंने ऐड स्टार्ट किया था 7 तारीख को, आज 8 तारीख हुआ है, मतलब 2 दिन हुआ है मुझे, कल से मैंने स्टार्ट किया है। और प्रोडेंटिम ही प्रोडक्ट है, देख लो एक बार फिर से। और यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि यस्टरडे, अभी 1:30 बजे के बाद दिन चेंज हो जाता है, आपको पता होगा। तो मुझे सेल मिला है वन सेवेंटी फाइव डॉलर का। एक बार रिफ्रेश करके बता देता हूँ, अगर आपको ऐसा है कि मैं गलत दिखा रहा हूँ तो।
तो यहाँ पे देखो यस्टरडे किया हुआ है, वन सेवेंटी फाइव डॉलर का इसी ऐड से मुझे सेल मिला है। तो यहाँ पे जाके आप देख सकते हो कि चौदह हज़ार का सेल आया है। चौदह हज़ार का सेल मतलब छः सात हज़ार स्पेंड हुआ है, मतलब हंड्रेड परसेंट ROI मुझे ईजिली मिला है सेम ऐड से जो मैंने आपको अभी बताया क्रिएट करके। तो आपको भी सेम फॉलो करना है, थोड़ा पेशेंस रखिए। स्टार्टिंग में इंप्रेशन क्लिक कम आए तो, क्योंकि मेरा अभी दो दिन हुआ है फिर भी अट्ठारह ही क्लिक आया है। ये क्यों आया अट्ठारह क्लिक? क्योंकि मेरा अकाउंट एडवर्टाइज़र वेरिफिकेशन किया हुआ है। वेरीफाई अकाउंट नहीं होगा तो इंप्रेशन शेयर नहीं करेगा ज़्यादा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि पहले अकाउंट क्रिएट करके उसे वेरीफाई करवा लो। ये दो दिन लगते हैं वेरीफाई होने में। ये वेरीफाई होने के बाद ही ऐड रन करना, उसके अलावा ऐड रन मत करना।
तो बस यही था ये वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और कमेंट में आपकी जो भी कमेंट है आप बताएं, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। अगर कुछ छूट गया है तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसका आपको आंसर दूंगा। और अभी हम नेक्स्ट स्टार्ट करने वाले हैं फेसबुक ऐड। बहुत जल्द फेसबुक ऐड के वीडियो भी स्टार्ट हो जाएंगे, यूट्यूब पे ही आएगा वो भी। तो चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत जल्द बहुत कुछ लाने वाला हूँ मैं अभी। बस ये वीडियो में यही था। बाय, टेक केयर, जय हिंद।